Hello everyone, welcome back again हम सबके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Easy Ayurveda with Vicky। आज का टॉपिक है अष्टविध शस्त्रकर्म, जो कि शल्यतन्त्र का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है। यहाँ से 20 मार्क्स का क्वेश्चन और 10 मार्क्स का क्वेश्चन, दोनों टाइप्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज हम शस्त्रकर्म में सबसे पहले हम देखने वाले हैं शस्त्र की निरुक्ति, उसके बाद हम देखेंगे शस्त्र की परिभाषा, उसके बाद हम देखेंगे शस्त्रकर्म के प्रकार, वेरी इंपॉर्टेंट कि किस आचार्य ने कितने प्रकार के शस्त्रकर्म कहे हैं, और अंत में हम देखने वाले हैं very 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 important Shastrakarma के योग्य व्याधि, मींस किस व्याधियों में कौन सा शस्त्रकर्म कराया जाता है। तो ये याद करना अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क बन जाता है, जिसे कि मैंने एक सिंपल वे में एक्सप्लेन किया है कुछ mnemonics और कोडिंग के साथ। तो आपको बस इस वीडियो को पूरा देखना है, अंत में वो mnemonics और कोडिंग के साथ आप सारी शस्त्रकर्म की योग्य व्याधि याद कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। आप अपने डाउट्स और क्वेश्चन मुझसे इंस्टा पर भी पूछ सकते हैं, मेरी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हैं। शस्त्र की निरुक्ति, इसके लिए आपको एक छोटी सी कोटेशन याद करनी है कि शस्त्रम ही शरीर हिंसकम इति, अर्थात जिसके कारण शरीर पर हिंसा की जाए या शरीर को कष्ट या पीड़ा दी जाए उसे शस्त्र कहते हैं। तो ये छोटी सी कोटेशन आप सभी को याद होनी चाहिए, शस्त्रम ही शरीर हिंसकम इति, जिसके कारण शरीर पर हिंसा की जाए या शरीर को कष्ट या पीड़ा दी जाए उसे शस्त्र कहते हैं। अब है शस्त्र की परिभाषा, तो इसके लिए भी आपको एक छोटी सी कोटेशन याद करनी है, शस्त्रस्य कर्म शस्त्र कर्म, अर्थात शस्त्र का उपयोग कर जो कर्म किए जाते हैं उसे शस्त्र कहते हैं। तो ये छोटी सी कोटेशन शस्त्रस्य कर्म शस्त्र कर्म आपको याद होनी चाहिए। तो निरुक्ति में हमने देखा शस्त्रम ही शरीर हिंसकम इति, अर्थात जिसके कारण शरीर पर हिंसा की जाए या शरीर को कष्ट या पीड़ा दी जाए उसे शस्त्र कहते हैं। परिभाषा में आपने देखा कि शस्त्रस्य कर्म शस्त्र कर्म, शस्त्र का उपयोग कर जो कर्म किए जाते हैं उसे शस्त्र कहते हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम आगे, अब देखेंगे हम शस्त्र के प्रकार। सबसे पहले हम देखेंगे आचार्य सुश्रुत मतानुसार, जो वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम देखेंगे आचार्य चरक मतानुसार और अंत में हम देखेंगे आचार्य वाग्भट मतानुसार। तो हमें जो मेन जो फोकस करना है वो करना है हमें आचार्य सुश्रुत पर। ठीक है, तो इनकी संख्या जो बोली गई, आचार्य सुश्रुत बोलते हैं कि मेरे शस्त्रक्रम होते हैं आठ, वही शस्त्रक्रम जिसे हम बोलते हैं अष्टविध शस्त्रकर्म, very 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 important, और इसे ही हमें डिटेल में पढ़ना होता है। उसके बाद आचार्य चरक, आचार्य चरक बोलते हैं कि मेरे शस्त्रक्रम होते हैं छह, और वाग्भट, वाग्भट बोलते हैं मेरे शस्त्रक्रम होते हैं तेरह। तो इसमें जो हमें मेन फोकस करना है वो है हमारा आचार्य सुश्रुत पर। ठीक है, तो देखो चलते हैं आचार्य सुश्रुत मतानुसार पे। तो आचार्य सुश्रुत ने आपको पता है आठ शस्त्रक्रम बोले, जिसे हम बोलते हैं अष्टविध शस्त्र कर्म। ठीक है, तो इसमें आपको याद करना है सबसे पहले क्या एक mnemonic छोटी सी याद करनी है, वो है छह भले वे ए आ वी सी. ठीक है, ये सिंपल सी कोटेशन आपको निमोनिक है, ये आपको याद करनी है। इसी निमोनिक के जरिए मैं आपको पूरे आठ प्रकार के शस्त्रक्रम याद कराऊंगा और इसी से एक हम श्लोक भी याद करेंगे। तो छह भले वे ए आ वी सी, ठीक है, ए आ वी सी, छह भले वे ए आ वी सी। तो जो आठ हमारे शस्त्रक्रम बनते हैं वो ये है, छह से बन जाता है छेदन, फिर भले, भ से बन जाता है भेदन, ल से बन जाता है लेखन और वे से बन जाता है वेदन। तो छह भले वे, ठीक है, तो छेदन भेदन लेखन वेदन। उसके बाद ए आ वी सी, ए से बन जाता है एषण, आ से बन जाता है आहारण, वी से बन जाता है विस्रावण और सी से बन जाता है सीवन। ठीक है, तो छह भले वे ए आ वी सी, छेदन भेदन लेखन वेधन और एषण आहारण विस्रावण और सीवन। तो आइए इसी से हम एक छोटा सा श्लोक भी देख लेते हैं। श्लोक इस प्रकार से कि तच्छ शस्त्र कर्म अष्टविधम तदता, फिर यही चीज लिख दो, छेदन भेदन लेख्यम वेद्यम एष्य आहार्य विस्राव्य और सीवनम इति। सुश्रुत सूत्र स्थान 25 बाय 5 का ये श्लोक बनता है। ठीक है, तो सिर्फ आपको ये याद करना है कि छह भले वे ए आ वी सी, तो छेदन भेदन लेखन वेधन एषण आहारण विस्रावण और सीवन। तो ये आपको सीक्वेंस से याद होना चाहिए। क्यों सीक्वेंस से याद होना चाहिए वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी सिर्फ आप ये निमोनिक याद करें कि छह भले वे ए आ वी सी। ठीक है, तो आपको अभी ये याद हो गया होगा। चलो अब हम चलते हैं योग्य व्याधि की ओर। शस्त्रक्रम के योग्य व्याधि का मतलब है कि किन व्याधियों में कौन सा शस्त्रक्रम हमें कराना है। तो ये सिंपल सा एक गेम बनता है कि किस व्याधियों में हम कौन सा शस्त्रक्रम कराएंगे। अब हमें पता है हमारे शस्त्रक्रम आठ प्रकार के, तो किस व्याधियों में हमें छेदन कराना है, किस में हमें भेदन कराना है, बस वो ही हमें डिस्टिंग्विश करना है। तो आज हम एक सिंपल वे में सिंपल निमोनिक के साथ हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं छेदन कर्म योग्य व्याधि। छेदन का मतलब होता है Excision, मतलब काट के साइड फेंक देना। ठीक है, तो किन किन व्याधियों में हम छेदन कर्म कराएंगे वो हम देखेंगे। तो इसके लिए आपको एक सिंपल सी निमोनिक याद करनी है। वो निमोनिक है कि बंटा जी वशी आओ। ठीक है, बंटा जी वशी आओ। तो बी से हमारा बन जाता है भगंदर, ए से बन जाता है हमारा अर्श, एन से बन जाता है हमारा नाड़ी व्रण, टी से बन जाता है हमारा तिलकालक और ए से बन जाता है अर्बुद, जी जी से बन जाता है हमारा गलशुंडी का, उसके बाद वाशी आओ, वाशी आओ से बन जाता है वल्मीक, शी से बन जाता है सिराय के सड़े गले भाग, ए से बन जाता है अदृश्य और ऊ से बन जाता है उपदंश। तो आप इन्हें अगर काउंट करेंगे तो ये टेन मुझे याद करवानी है। वैसे इनकी कोई नंबरिंग नहीं है, पर यहां पर आपको ये कम से कम टेन व्याधि तो आपको ये याद करनी है, मतलब इन व्याधियों में आप छेदन कर्म कराएंगे। ठीक है, अब है आपका दूसरे नंबर का भेदन कर्म योग्य व्याधि। भेदन कर्म का मतलब है insicion. तो इसके लिए भी आपको एक सिंपल सी निमोनिक याद करनी है। ये निमोनिक इस प्रकार से कि V3 eight S T D, ठीक है, वी थ्री, वी थ्री एक गाड़ी भी है, तो वी थ्री खड़ी है कहाँ, एस टी डी। आप सभी को पता है पहले होता था P C O S T D, ठीक है, तो वी थ्री खड़ी है कहाँ, एट एस टी डी। तो डिकोड करते ऐसे वी थ्री से बन जाता है हमारा विद्रधि, विसर्प और विदारिका एट। ए से बन जाता है हमारा अनुशयी और टी से बन जाता है हमारा तुंडी केरी, ठीक है। ये सारी व्याधियां हम आगे देखेंगे जरूर, ठीक है। उसके बाद एसटीडी, एसटीडी से बन जाता है शुद्ध रोग, उसके बाद टी से बन जाता है तालु पोपट और डी से बन जाता है हमारा दंत पोपट। तो वेरी इंपॉर्टेंट ये निमोनिक बनता है we three eight S T D. तो बी से ऐसे याद कर सकते हो कि भाई वी थ्री खड़ी है, कहां पे खड़ी है, एट एस टी डी, ठीक है। तो भेदन यानी भाई, तो भाई वी थ्री खड़ी है एट एस टी डी, तो उससे भी आप याद करने में आपको आसानी रहेगी। तो छेदन कर्म में हमने देखा बंटा जी वशियाओ यानी भगंदर, अर्श, नारी व्रण, तिलकालक, अर्बुद, गलशुंडिका, वल्मीक, सिराओं के सड़े गले भाग, अदृश और उपदंश। भेदन कर्म में हमने देखा we three eight S T D, तो विद्रधि, विसर्प, विदारिका, अनुशयी, तुंडिकेरी, शुद्ध रोग, तालु पुपुटक और दंत पुपुटक। ये आप लिखते जाइए, अभी के अभी आपको ये साथों साथ याद होता जाएगा। अब हम चलते हैं आगे। आगे बोला गया लेखन कर्म योग्य व्याधि। लेखन कर्म का मतलब होता है scraping, तो इसे हम याद करेंगे एक सिंपल से वे में, ठीक है। तो लेखन मतलब लिखा, और लिखा किसने, रोहिणी ने, ठीक है। तो सबसे पहला आता है रोहिणी। लिखा किसने, रोहिणी ने। कहां लिखा, क्लास में, क्लास जिसे आप डिकोड करो कैसे भी, ठीक है। तो लेखन यानी लिखा, लिखा किसने, रोहिणी ने। कहां लिखा, क्लास में। कैसे लिखा, जीवा को ऊपर करके और नीचे करके, यानी उपजीविका और अधोजीविका, ठीक है। उसके बाद क्यों उसने जीवा को ऊपर और नीचे करा, क्योंकि उसे ग्रंथि रोग हो रखा था। तो ये पांच आप ऐसे याद करोगे कि लेखन कर्म, ठीक है। तो लेखन यानी लिखा, लिखा किसने, रोहिणी ने। कहां लिखा, क्लास में। कैसे लिखा, उपजीवा और अधिजीवा, यानी जीवा को ऊपर करके और नीचे करके। तो भाई जीवा को ऊपर और नीचे करके क्यों रखा, क्यों लिखा, क्योंकि उसे ग्रंथि रोग हो रखा था, ठीक है। तो इस वे में आप याद करोगे लेखन कर्म कि रोहिणी ने लिखा, कहां लिखा, क्लास में। कैसे लिखा, उपजीवा को ऊपर करके नीचे करके, यानी उपजीविका अधिजीविका। क्यों लिखा, क्योंकि उसे ग्रंथि रोग हो रखा था। तो ये आप याद करें और इससे ऐसे याद होएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं वेधन कर्म। तो वेधन कर्म योग्य व्याधि, वेधन का मतलब होता है पंचरिंग, ठीक है। तो इसे आप याद करोगे पंचरिंग। तो पंचर, पंचरिंग, ठीक है। तो पंचर लगाया कहां पे, किसने, मुसीज भाई, ठीक है। तो मुसीज भाई के यहां आपने पंचर लगवाया। वेधन कर्म जैसे ही आएगा तो वेधन कर्म यानी पंचरिंग। तो पंचर किसके यहां लगाया, किसकी शॉप में लगाया, मुसीज भाई के यहां, ठीक है। तो मुसीज से बन जाता है, मुंह से बन जाता है मूत्र वृद्धि, सी से बन जाता है सिराय यानी विकृत सिराय, और ज से बन जाता है जलोदर। तो वेधन कर्म जब भी आएगा आपके दिमाग में आना चाहिए पंचरिंग, और पंचरिंग किसकी यहां लगाया आपने, मुसीज भाई के यहां पंचर लगवाया आपने, ठीक है। तो मूत्र वृद्धि, विकृत सिराय और जलोदर, बस तीन ही इसमें याद करना होता है। उसके बाद हम चलते हैं एषण, ठीक है। तो एषण कर्म योग्य व्याधि, एषण मतलब होता है probing, तो एषण मतलब ऐश, ऐश कहां होती है, यूएस में, ठीक है। तो ऐसे छोटी छोटी निमोनिक आपको याद करनी है, जैसे वेधन यानी पंचरिंग, पंचर कहां पे लगाया, मुसीज भाई के यहां। लेखन कर्म, लिखा कहां, किसने लिखा, रोहिणी ने, कहां लिखा, क्लास में, कैसे लिखा, जीवा को ऊपर और नीचे करके यानी उपजीविका, अधिजीविका, क्यों लिखा, क्योंकि उसे ग्रंथि रोग हो रखा था, ठीक है। और अब हम देखने वाले फिफ्थ एषण कर्म, तो एषण यानी ऐश, ऐश कहां पे है, यूएस में, ठीक है। ऐश कहां पे होती है, यूएस में, ठीक है। तो यू से बन जाता है उन्मार्गी व्रण, और शल्ययुक्त, एस से बन जाता है शल्ययुक्त नाड़िया। तो सिंपल सा, इसमें कोई आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है, सिंपल वे में निमोनिक लिखते जाओ और इनकी व्याधियां लिखते जाओ, ठीक है। तो बस आपको थोड़ा थोड़ा देखना है, सिर्फ आपको निमोनिक याद रखनी है, व्याधि अपने आप ही याद हो जाती है। अब हम चलते हैं, हमारा जो सिक्स्थ है, जो हमारा Shastrakarma, वो है आहारण। आहारण कर्म योगी व्याधि, किन किन व्याधियों में अब हम आहारण कराएंगे। आहारण मतलब एक्सट्रैक्शन, तो इसमें आपको याद रखना है मूढ़ गर्भ, very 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 important मूढ़ गर्भ। उसके बाद आप याद रखोगे कि दंत शर्करा, पाद शर्करा और मूत्र शर्करा, ठीक है, तीन प्रकार की शर्करा यहां पर आ गई। पहला मूढ़ गर्भ, दूसरा दंत शर्करा, पाद शर्करा और मूत्र शर्करा। फिर आ जाता है हमारा अश्मरी, वेरी इंपॉर्टेंट अश्मरी, ठीक है। और उसके बाद सभी प्रकार के शल्य, तो इन्हें आपको बॉडी से बाहर निकालना है, जिसे हम बोलते हैं एक्सट्रैक्शन। तो ये तो सिंपल ही आपको याद हो जाएगा। उसके बाद सेवन का है हमारा विस, विस्रावण कर्म, ठीक है। तो विस्रावण यानी drainage, very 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 important यहाँ पे बनता है। तो विस्रावण, तो विस्रावण वी से याद करोगे, वी से विस्रावण और वी से तीन, तो वी थ्री यहां पर दोबारा आ गई, देखो वी थ्री बार बार आ रही है, ठीक है। तो वी थ्री, तो वी से बन जाता है विद्रधि, विदारिका और वेदनायुक्त वायु, ठीक है। उसके बाद ड्रेनेज, तो ड्रेनेज हमारा मॉडर्न टर्म है, तो ड्रेनेज हम द से ही ले लेते हैं, दंत वेस्ट और दंत पुपुटक। तो इसमें भी आप ये पांच व्याधि याद करो। वी का है विस्रावण है, तो वी से याद करोगे विद्रधि, विदारिका, वेदनायुक्त वायु और ड्रेनेज, तो द से याद करोगे दंतवेष्ट और दंत पुपुटक, ठीक है। तो ये कम से कम इतने आप याद करेंगे। उसके बाद हम चलते हैं, हमारा जो लास्ट Shastrakarma है वो है हमारा सीवन। सीवन का मतलब होता है सूचरिंग, ठीक है। तो सूचरिंग किस किस में करोगे आप? सबसे पहले जिसका भेदन हो रखा हो, भाई जिसको आपने इंसाइज करा उसी को तो सूचरिंग करोगे आप, ठीक है। तो पहले बन जाता है जिसका भेदन हुआ हो, दूसरा बनता है हमारा मेदोजन्य रोग, वेरी इंपॉर्टेंट, और उसके बाद होता है चल संधि पे आश्रित वर्ण। इन सभी चीजों में, इन सभी व्याधियों में आप क्या करा सकते हो, सीवन कर्म करा सकते हो। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये यहां पर भी बनता है। अब हम चलते हैं आगे, जो है हमारा सूचीकर्म व्यापद, ठीक है। तो सूचीकर्म हमने देखा, सूचीकर्म के व्यापद होते हैं दो, वेरी इंपॉर्टेंट आपको याद रखने हैं।
और हमारे शस्त्रक्रम जो हमारे ये आठ प्रकार के अष्टविध शस्त्रक्रम है, इनके व्यापद होते हैं चार। तो सूचीकर्म हम देख लेते हैं, सूचीकर्म के दो व्यापद कौन कौन से होते हैं। पहला होता है सूची का अधिक दूर प्रयुक्त करना, ठीक है, ज्यादा ही दूर आपने प्रयुक्त कर दिया, और सूची का अधिक समीप प्रयुक्त करना, बहुत ही समीप आपने वहां पे टांके लगा दिए, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, दो कौन कौन से है, सूची का अधिक दूर प्रयुक्त करना और सूची का अधिक समीप प्रयुक्त करना। उसके बाद आता है जो हमारे ये आठ प्रकार के शस्त्रक्रम है, इनके व्यापद होते हैं चार। कौन कौन से होते हैं, पहले हीन छेदन, दूसरा आवश्यकता से अधिक छेदन, तीसरा त्रियक छेदन। तो पहले तो यही याद करो कि हीन छेदन, आवश्यकता से अधिक छेदन और त्रियक छेदन। उसके बाद जो फोर्थ बनता है वो असावधानी के कारण अपने ही शरीर का छेदन। आप कर रहे हो शस्त्रक्रम और आपने बाय मिस्टेक या किसी भी कारण से अपने आप को ही क्या पहुंचा दिया, आघात लगा दिया या चोट लगा दी, तो वो हमारा फोर्थ, हमारा ये चार प्रकार के शस्त्रक्रम व्यापद बन जाते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी बनता है। अब हम थोड़ा सा मॉडर्न एस्पेक्ट देखने वाले हैं शस्त्रक्रम का। तो जैसे कि हमने आठ प्रकार के शस्त्रक्रम थे वो रिस्पेक्टिवली इस प्रकार से होता है। सबसे पहला Excision, फिर insicion, फिर scraping, फिर पंचरिंग, फिर probing, फिर एक्सट्रैक्शन, ड्रेनेज एंड लास्ट में सूचरिंग। तो छेदन, भेदन, लेखन, वेदन, एषण, आहारण, विस्रावण, सीवन रिस्पेक्टिवली, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं Excision क्या होता है। Excision के लिए बोला गया है is the removal of tissue और ऑर्गन यूजिंग अ स्कैल्पल और अदर कटिंग इंस्ट्रूमेंट। तो काटो, बाहर फेंक दो, उसे बोलता है Excision. उसके बाद है insicion. Insicion के लिए बोला गया a cut produce surgically by a scalpel that create an opening into an organ और space in the body. Simple सा कट करके अंदर से कुछ चीजें बाहर निकालना या बॉडी के अंदर कोई ओपन स्पेस बनाना, उसे बोलते हैं insicion. फिर आता है scraping. Scraping का मतलब है material scraped specially from the disease tissue for microscopic examination. उसके बाद पंचरिंग। पंचरिंग का मतलब होता है is the act of piercing और penetrating with the pointed instrument. Probing, probing का मतलब है use to explore the wound और बॉडी और बॉडी कैविटी। और एक्सट्रैक्शन, एक्सट्रैक्शन का मतलब है बाहर निकालना, मतलब the process of act of pulling और drainage out the drainage out tissue और फॉरेन बॉडी, ठीक है। उसके बाद ड्रेनेज, ड्रेनेज के लिए बोला गया है कि it is the removal of fluid from the body. और अंत में हमारा आता है सूचरिंग। सूचरिंग के लिए बोला गया है it is the surgical technique use to hold the body tissue together after an injury और अ सर्जरी। तो ये आठ प्रकार के शस्त्रक्रम modern as well as Ayurveda आप सभी को याद होना चाहिए। बहुत ही सिंपल वे में मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। जो भी निमोनिक है, निमोनिक के थ्रू ही ये सारी व्याधि याद होती है, तो मैंने एक सिंपल वे में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है। होप करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक करें और अपने कॉलेज ग्रुप में शेयर करें। तो thanks for watching, keep supporting, thank you so much.